हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छे तरह से चल रही होगी। वेल, हमारे उत्तर प्रदेश में इस समय तो ठंड का माहौल है, बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है, तो आप लोग ठंड से बच के रहिएगा और अपनी पढ़ाई को करते रहिएगा, क्योंकि दोनों चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं। चलिए हम आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, लोक लेखपाल का कोर्ट केस का सुनवाई था। इस समय लेखपाल की कोर्ट केस की दो डेटें हैं। एक, एक आपकी सुनवाई आज थी जिसमें आपका एक प्रश्न था, ठीक है, और एक की सुनवाई नौ तारीख को है जिसमें सात प्रश्न हैं, ठीक है। तो इसकी जब सुनवाई होगी तो इसका अपडेट तो हम आपको देंगे ही। हम आज के कोर्ट केस क्या देख लेते हैं कि आज कोर्ट केस में क्या हुआ, ठीक है। तो आज उज्ज्वला वाले प्रश्न पे सुनवाई थी और यहाँ पे वही हुआ जो हम जिसका अनुमान हमें पहले से था, हमें निराशा हाथ लगी और इसकी एक नेक्स्ट डेट मिल गई है जो कि नौ तारीख को मिली है। और ये यहाँ पे एक आशा की किरण दिखी दिखाई दी, इसलिए मैंने यहाँ लिखा हुआ है कि निराशा के बीच मिली आशा किरण, क्योंकि इसकी जो डेट है वो भी आपको मिल गई है नौ तारीख को, और नौ नौ तारीख को ऑलरेडी आपकी सुनवाई है सात क्वेश्चन को लेके, और इन सात क्वेश्चन में भी उज्ज्वला वाला प्रश्न है, ठीक है। तो अब दोनों सुनवाई नौ तारीख को है। और यहाँ पे जो बताऊँ, ये सात क्वेश्चन वाले जो आ, केस था, इसकी सुनवाई टॉप टेन में लिस्टेड है, ठीक है। तो इसकी सुनवाई होनी तय है, ठीक है। इन दोनों में से कोई भी केस का अगर सुनवाई होता है तो आपका फैसला मालूम हो जाएगा और आपका रिजल्ट पे कार्य होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। चूँकि आज आपका जो सीरियल नंबर था वो वन सेवेंटी वन था, तो इसकी नंबर नहीं आया और इसको अब तय कर दिया गया है नौ, नौ तारीख को, ठीक है। तो ओवरऑल मैं कंक्लूड कर रहा हूँ कि आज जो वाले प्रश्न की जो नेक्स्ट डेट मिली है वो नौ तारीख को मिली है, और नौ तारीख को ऑलरेडी सात प्रश्न जो थे उनकी सुनवाई पड़ी हुई है और ये टॉप टेन में लिस्टेड है, ठीक है। अब इसका जब ऑफिशियल नोटिस आएगा तब देखना होगा कि ये किस नंबर पे है आपका। एक आपका लखनऊ में है, एक आपका इलाहाबाद में है। इन दोनों में से कोई भी केस का अगर सुनवाई होती है तो आपका रिजल्ट पे कार्य होगा। और रिजल्ट का हम बताने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे, आप प्लीज़ वीडियो को देखिए, ठीक है, इसकी मत कीजिएगा। आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहिए और आपकी पढ़ाई में करंट अफेयर्स का बहुत बड़ा योगदान होता है। तो मैंने आपकी करंट अफेयर्स के लिए दो हज़ार तेईस के जो करंट अफेयर्स हैं इसके लिए एक नया इनिशिएटिव शुरू किया है, जिसमें मैं अपने कम्युनिटी पोस्ट का सही इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसमें जो डेली के करंट अफेयर्स हैं, जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं, ठीक है। आप करंट अफेयर्स की वीडियोस बहुत सारे देखते होंगे जिसमें आपके एक दिन के पंद्रह से बीस, कोई कोई पच्चीस करंट अफेयर्स बताते हैं। तो मैं बता रहा हूँ दोस्त, वो किसी काम के नहीं होते हैं। मुश्किल से आपके चार से पाँच या फिर छः या फिर किसी दिन दो ही ऐसे होते हैं जो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होते हैं। तो मैं उन क्वेश्चंस को अपने कम्युनिटी पोस्ट में डाल रहा हूँ, आप बस इनको देखिए, ठीक है। ये आपको याद हो जाएंगे, ये गारंटी मेरी है। मैं कैसे याद कराऊंगा ये इसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ, ठीक है। मैं इसको आपको इतनी बार इस, इस क्वेश्चन को दिखा दूंगा कि आपको ये याद हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इसको देखते रहिए और इसको अटेंड करते रहिए। सच में आपका करंट अफेयर्स की जो दिक्कतें हैं वो समाप्त हो जाएंगी। और इसमें जो वेटेज है करंट अफेयर्स का, आप जानते ही हैं कि लगभग बीस से पच्चीस परसेंट वेटेज आपका करंट अफेयर्स सेशन का ही है। तो होप आप समझ रहे होंगे मेरी बात को। और अब हम बात करते हैं रिजल्ट का। तो जैसा कि अब दोनों डेटें आपकी नौ तारीख को पड़ गई हैं, तो रिजल्ट पे अभी बात करना उचित नहीं है, लेकिन फिर भी अगर नौ तारीख को सुनवाई हो जाती है, जिसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि नौ नौ तारीख को दोनों केसेस खत्म हो जाएं और यहाँ पे दो क्वेश्चन पे जो है आयोग तैयार है फुल मार्क्स देने के लिए, और फुल मार्क्स उन सभी बच्चों को मिलता है जिन्होंने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया हो या नहीं किया हो, ठीक है। तो ये फुल मार्क्स आयोग तैयार है, हो सकता है कि किसी और क्वेश्चन पे मिल जाए फुल मार्क्स, तो तीन हो जाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। मोस्ट प्रोबेबली दो क्वेश्चन पे फुल मार्क्स मिलेगा, तीन होने के भी चांसेस नहीं है, लेकिन अगर अगर इससे ज़्यादा होगा तो तीन ही होगा, तो ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। और इसके बाद अगर रिजल्ट पे वर्क होगा तो आपका जो रिजल्ट है ये आपका दस फरवरी तक आ जाना चाहिए, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली आपका जनवरी लास्ट तक ही आ जाए, लेकिन अभी इस पर रिजल्ट पे आपका दस पंद्रह दिन का कार्य बचा हुआ है, तो मोस्ट प्रोबेबली आपका जो रिजल्ट है ये इस डेट, डेट को आ जाए। वेल, हम हम आपका लेखपाल और इससे जुड़ी और भी एग्जाम्स जो है आपके, जैसे आपका यूपीपीसीएल हुआ या फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट हुआ या फिर आपका फॉरेस्ट गार्ड का हुआ, इन सब इन सब के लिए मैं एक लाइव आ रहा हूँ, ठीक है, आज साढ़े नौ बजे। तो आप लोग साढ़े नौ बजे जुड़ना मत भूलिएगा, साढ़े नौ साढ़े नौ बजे लाइव आते हैं, वहाँ पर डिस्कशन होगा सारे एग्जाम्स को लेके। तो आप चैनल पर अगर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। कई सारी फेक वीडियोज़ जो कि सुबह से ही आपके प्रश्नों का उत्तर दे रहे थे, आप लोग उसको देखते जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो ऑथेंटिक न्यूज़ मिल रही है, केवल सही न्यूज़ ही शेयर की जा रही है, आप उसको लाइक नहीं कर रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो प्लीज़ लाइक लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों को। मिलते हैं साढ़े नौ बजे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।